Hi friends, welcome back to my channel. आज हम बनाएँगे white pulao की रेसिपी। तो आप ये रेसिपी ज़रूर ट्राई करना और मुझे कमेंट में ज़रूर बताना कैसी बनी है। तो बिल्कुल खिले खिले चावल की पुलाव बनेगी। तो देखिए मैंने थोड़े से खड़े गरम मसाले लिया है, मैंने शाही ज़ीरा लिया है, नॉर्मल ज़ीरा नहीं लिया है मैंने। और तेज़पत्ता जो है, एक तेज़पत्ता को मैंने तोड़ कर ले लिया है। और एक मीडियम साइज़ का प्याज है। मैंने यहाँ पे एक भिगोने में एक बड़ा चम्मच तेल डाला है। मैं 700 ग्राम चावल लूँगी और इसी में जो है सारे मसालों को मैं इसमें डाल दूँगी। प्याज, खड़े मसाले सारे एक साथ हम इसमें ऐड कर देंगे और इसे गोल्डन ब्राउन नहीं करना है, बिल्कुल हल्का सा पिंक कलर का हो जाए प्याज तो इसमें हम एक छोटा चम्मच लहसुन अदरक का पेस्ट इसमें ऐड कर देंगे। अदरक लहसुन को हम एक से दो मिनट के लिए भून लेंगे, ज़्यादा नहीं भूनना है हमें। जैसे कि हल्का से इसका रॉ स्मेल ख़त्म हो जाए, बस इतना ही हमें इसे मिला लेना है। और थोड़ा सा हम इसमें नारियल के पाउडर इसमें ऐड करेंगे, नारियल का बुरादा, जो कि मार्केट में बहुत ईज़िली मिल जाता है। तो मैंने लगभग इसमें एक बड़ा चम्मच नारियल का पाउडर इसमें ऐड कर दिया है और इसे हम मिला लेंगे अच्छे से। और थोड़ा सा कुछ है, आठ दस काजू के दाने ले लेंगे हम, इसमें भी इसे ऐड कर देंगे। इसे भी ऐड करके, क्योंकि इसे अलग से फ्राई करने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है, इसी मसाले के साथ ये भुन जाएगी अच्छे से। तो मसाले जो है अच्छे से भुन गए हैं। तो मैंने ये 700 ग्राम चावल को 15 मिनट पहले मैंने धो करके इसे सोक कर लिया था। अब इसे हम तेल में डाल देंगे और इसे अच्छे से मिला लेंगे। ज़्यादा नहीं भूनना है, बस इसे अच्छे से मिला लेना है। तो इसे एक मिनट के लिए अच्छे से मिला लें। और जितना हम चावल लिए हैं, जैसे कि मैंने दो गिलास चा, चावल लिया था, तो आप डेढ़ गिलास पानी ले लें, क्योंकि चावल सोक की हुई है। मैंने यहाँ गर्म पानी का इस्तेमाल किया है, तो आप गर्म पानी ले लें। अगर ठंडा पानी आप यूज़ करना चाहते हैं तो चावल को बाद में डालें, पानी पहले डाल के मसालों में पानी को गर्म कर लें, उसके बाद चावल को डालें। तो मैंने यहाँ पे नमक स्वाद के अकॉर्डिंग इसमें डाल दिया है। और यहाँ पे मैं थोड़ा सा कसूरी मेथी को हाथों से क्रश करके इसमें डाल दूँगी। इसे थोड़ा सा मिला दूँगी अच्छे से चम्मच से, बस थोड़ा ही मिलाना है। और उसके बाद इसका ढक्कन हम लगा देंगे और इसे हम मीडियम फ्लेम में दो मिनट कम से कम इसे हम बॉईल कर लेंगे अच्छे से, दो से तीन मिनट मीडियम फ्लेम में आप बॉईल करें तो इसे अच्छे से उबाल लें। कसूरी मेथी से इसका टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है, तो आप ज़रूर डालें। लगभग मुझे दो मिनट हो गए थे तो मैंने इसका ढक्कन हटाया है। तो आप देख सकते हैं कितने खिले खिले दिख रहे हैं। तो अभी तो ये पकी नहीं है बिल्कुल भी। अभी इसे हम जो है ढक्कन इसका लगा करके इसे हम लो फ्लेम में पकाएंगे। और नीचे जो है मैंने कोई भी तवा वगैरह नहीं रखा है, नॉर्मल जो है।
हम इसे गैस के फ्लेम में डायरेक्ट ही पकाएँगे। तो देखिए, मैंने फिर से जो है दस मिनट के बाद इसका ढक्कन हटाया था। तो आप देख सकते हैं, मैंने यहाँ पे दो से तीन हरा मिर्च, हरी मिर्च इसमें डाल दिए हैं। और इसे एक दो बार ऐसे ही हम चम्मच से इसे मिला देंगे, ऊपर नीचे कर देंगे चावल को। ज़्यादा नहीं चलाएँगे, नहीं तो फिर चावल हमारे टूटने लगेंगे। तो अब मैं इसका ढक्कन फिर से इसे लगा दूँगी इसका, लेकिन थोड़ा सा जो है यहाँ पे हम धनिया के पत्ते ऐड करेंगे, पुदीना के पत्ते और धनिया के पत्ते। तो यहाँ पे हरा धनिया और पुदीने के पत्ते को मैंने यहाँ पे डाल दिया है। अब इसका ढक्कन को हम लगा देंगे और फिर से पाँच मिनट के लिए कुक होने के लिए रख देंगे। पाँच मिनट जो है इसे कुक करने के बाद हम गैस का फ्लेम को ऑफ़ कर देंगे और फिर पाँच से दस मिनट इसे रेस्ट के लिए छोड़ देंगे ताकि ये दम में अच्छे से पक जाए। तो देखिए मैंने टोटल पंद्रह मिनट के बाद इसका ढक्कन हटाया है। तो आप देख सकते हैं चावल हमारा कितना खिला खिला बना है। ये white pulao की रेसिपी बहुत ही टेस्टी और बहुत ही यमी लगता है। तो आप मेरे तरीके से ज़रूर ट्राई करना और मुझे कमेंट में ज़रूर बताना कैसी बनी है। आप इसे मटन, चिकन किसी के साथ भी इसे सर्व कर सकते हैं। अगर आप मेरे चैनल में नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें और मेरी वीडियो अगर आपको अच्छी लगे तो लाइक करें, शेयर करें और कमेंट करना बिल्कुल भी ना भूलें। अपने फैमिली फ्रेंड्स के साथ इसे शेयर करें, घर पर बनाएँ, पूरे फैमिली को खिलाएँ, इंजॉय करें और मिलती हूँ मैं एक और रेसिपी के साथ। तब तक मुझे इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफिज़, बाय।